हाई अब्रीवन बेलकम बेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल वंडरलामीता आज हम यहाँ पर इंस्टेंट डोसा बनाएंगे जो की पांच मिट में बनकर तैयार हो जाएगा यहाँ पर हमें कोई दाल चावल ओवरनाइट सोकिंग नहीं कराना है नहीं उनको फर्मेंट कर के डोसा बनाएंगे तो क्चीर यहां पर एक ज़ी काप सूजी डालेंगे उसी मौट पथली जो भी आपके पास है यह पर हम दो चमच पोह ले लेंगे ये पथ्ला वाला पोह आएं जिसी की हम जिवड़ा बनाते हैं नमकीन बनाते वह वाला पूहा है तो यहाँ पर मैंने दो चमच पूहा ले लिया है इसे नागपुरी पूहा भी कहते हैं एक कप मैंने यहाँ पर दही डाला है दही ताजा दही होगा तो ज्यादा अच्छा है यहाँ पर मैंने एक इंच द्रक का टुक्ड़ा राल दिया है स्वात के लिए और हम इसको ग्राइंड कर लेंगे तो मैंने यहाँ पर इसे ग्राइंड कर लिया है देखिए इस तरह से यहाँ पर मैंने इसमें पानी का बिल्कुल भी उप्योग नहीं किया है हमको यह बैटर थोड़ा थिक ही चाहिए तो पानी बिल्कुल भी ना डालें इसमें अब हम इसको चला कर देख लेते हैं तो देखिए इस तरह से जिसे हम इडली का गोल बनाते हैं बस इस तरह से ही हमको इसे रखना है अब हम यहाँ पर चटनी बनाएंगे तो मैंने ताजा फ्रेस एक कटोरी नारियल ले लिया है दो चम्मच यहाँ पर रोस्टेड मूम फली है दो चम्मच रोस्टेड चनादाल है मैं पहले से ही इन चीजों को रोस्ट करके और एर टाइट डबे में रख लेती हूँ मैंने दो से तीन हरी मिर्च ली हैं आदा ही इन चद्रक है और चार पाँच लेसुन की कलिया है सौफ है आदा टीजपून जीरा है आदा टीजपून और आदा टीजपून यहाँ पर मैंने आम चूट लिया है मैंने यहाँ पर चटनी में आमचूर पाउडर डाला है एक चमच आप इसकी जगे एक चमच निवू का रस भी डाल सकते हैं हमने यहाँ पर जो आमचूर डाला है या निवू का रस बो इसमें थोड़ा खटा फन लाने के लिए डाला है तो दोनों चीजों में से एक को इसी भी चीज इसमें हम डाल सकते हैं तो यहाँ पर अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे तो मैंने यहाँ पर दो तीन चम्मच पानी डाल दिया है और यहाँ पर स्वात के अनुसार नमक डाल देंगे और हम इसको ग्राइंड कर लेंगे तो देखे यहाँ पर चटनी बनकर तयार है बहुत ही बड़ी है अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे तो मैंने यहाँ पर यह चटनी बाउल में ट्रंसपर कर लिए अब हम इसमें एक तड़का लगाएंगे आप बिना तड़के के वी से ऐसे ही खा सकते हैं मगर तड़का लगाने से इसका स्वाद और भी बढ़ जाएगा तो हम यहाँ पर इसमें राई और कड़ी पत्ते का तड़का लगाएंगे तो यहाँ पर मैंने राई और कड़ी पत्ते और थोड़ी से हींग डाल कर इसमें तड़का लगा दिया है तो यहाँ पर हमारी बहुत ही मज़िदार चटनी बन कर तयार है अब हम इसको मिक्स कर देंगे जिससे कि इसकी कड़ी पत्ते की खुदू चटनी में अच्छे से मिक्स हो जाए अब हम चलते हैं डोसा बनाने तो यहाँ पर बैडर को चेक कर लेते हैं यहाँ पर मैंने एक पाउच इनो का डाला है थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे हलके हाथ से मिक्स कर देंगे तो मैंने यहाँ पर एक चमच पानी डाल दिया है और हम इसे अच्छे से हलके हाथ से पूरे बैटर के साथ इनो को मिक्स कर देंगे यहां हम हलके हाथ से इनु को बेटर में अच्छे से मिक्स कर देंगे जिससे कि यह एक जगे एक खटा ना रहे यहां पर मैंने थोड़ा सा इसमें नमक डाल दिया है और यहां पर मैंने पहले से ही पैन चड़ा कर रखा है तो इसमें हम दो तिन ड्रॉप आईल डालेंगे बस इतने में हमारी रेसिपी बन कर तैयार हो जाएगी तो इसे हम अच्छे से इस तरह से इस्टिट कर देंगे और अब हम एक बड़ी चम्मच भर कर इस पर डोसा वेटर डाल देंगे तो यहाँ पर देखिए इसे बिलकुल भी हमें फैलाना नहीं है यह अपने आप सेट हो जाएगा तो इस तरह से देखिए यह अपने आप सेट हो गया है और एकदम डोसे की तरह बन गया है तो अब हमें इसे पांच मिट तक इसी तरह से सिखने देना है देखिए कितना बढ़ी है कलर आगया है और यह यहाँ पर बन कर तैयार है डोसा तो हमें इसे निकाल लेंगे और अब दूसरा डोसा बनने के लिए डाल देंगे तो फिर मैंने बही चमच भर कर और इस तरह से डाल दिया है और यह अपने आप सेट हो गया है तो पांच मिट में बन कर तैयार हो जाता है यह डोसा इसमें बहुत टाइम नहीं लगता है और बहुत ही टेस्टी डेस है तो यह टोटल पांच से साथ मिट में बन कर तैयार हो जाता है और आप इसे कभी भी बना कर इंजॉय कर सकते हैं तो यहाँ पर देखिए डोसे में कितने अच्छे से पूरे डोसे में बबल सा गए हैं और यह बहुत ही सॉप्ट डोसा बन कर यहाँ पर तैयार है चलिए अब हम यहाँ पर प्लेटिंग कर लेते हैं तो मैंने दो तिन डोसा बन गए हैं और प्लेट लगा ली है यहाँ पर मैंने दो चटनी रखी हैं एक कोकोनट की चटनी है ताजे कोकोनट की और एक चटनी लाल वाली है जो कि मैंने आप से इसकी रेसिपी पहले सेयर कर चुकी हूँ यह दोनों ही चटनी डोसे के साथ बहुत ही अच्छी लगती है तो आप इस तरह से बनाएं और इंजॉय करें और आपको मेरा यह वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा थैंक यू फार वाचिंग बंडरला अमीता प्लीज लाइक सेयर एंड सब्सक्राइब माई यूटूब चैनल